आप देख रहे हैं अन्होनी, तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर उस रात खूबतीज बारिश हो रही थी, मैं और नील किसी काम की सिलसिले से बाई रोड कोलकाता जा रहे थें वैसे अगर सच कहूँ, तो ऐसे खतरनाक मौसम में निकलने का मन ना तु मेरा था और ना ही नील का, लेकिन काम था ही इतना जरूरी कि हमें निकलना पड़ा और तो और रास्ते का हाल भी कुछ खास अच्छा नहीं था, कहीं बड़े बड़े खड़े, तो कहीं प्लेन रोड, चूंकि वक्त आदी रात का था, इसलिए मुझे अब नीद आने लगी थी मैंने सोचा कि जब तक नील गाड़ी चला रहा है, तब तक मैं एक जबकी मार लेता हूँ, यही सोच कर मैंने अपनी आँखों को बंद कर लिया अभी मुझे आँखबंद किये हुए, कुछ एक दो मिनट बीते ही थें, कि तभी सामने से किसी बड़ी गाड़ी की हौरन सुनाई पड़ी मेरी आँखें अपने आप ही खुल गई, तो मैंने देखा गी, एक ट्रक काफी तेजी से चलते हुए, बिलकुल हमारी गाड़ी के पास आ रही है और अगर वो ट्रक ऐसे ही चलती रही, तो यकीनन वो ट्रक और हमारी कार टकरा जाएगी डर के मारे मैंने अपने दोनों आँखों को हाथ से दाब कर बंद कर लिया, मुझे ये एहसास हो रहा था, कि वो ट्रक हमारी कार के बिलकुल पास आ चुकी है मगर तभी एक जटके से मैं दाई और जुग गया, मैंने आँख खोल कर देखा, तो नील काफी घबराया हुआ था और उश ट्रक वाले को बड़बडाते हुए गालियां दे रहा था, इस पर मैंने नील से कहा हास आज बच गए, मगर मुझे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था, कि अभी तो खेल शुरू हुआ है पिछली सीट पर पड़े सामानों को देखने के लिए मैं जैसे ही पीछे मुडा, तो मेरे पुरे बदन में शीत की एक ठंडी लहर दोल गई क्योंकि अभी तक जिस सीट पर सिर्फ सामानों का बैग रखा हुआ था, वहाँ अब उन सामानों के साथ एक आदमी भी था हालंकि अंधेरा काफी ज्यादा होने की वज़ा से साफ साफ दिख नहीं रहा था, मगर हाँ मेरी आँखें इतनी कमजोर भी नहीं थी, कि इतनी पास बैठे आदमी को देख ना सकें मैंने धीरे से निल का हाथ दाबा और दबीसी आवाज में बोला निल, निल पीछे देख, इस पर निल ने गाड़ी के रियर व्यू मिरर में देखते हुए कहा क्या है पी, निल की बात अभी खतम भी नहीं हुई थी, कि शैद उसने उसे देख लिया, जिसे मैंने देखा था निल ने जट से गाड़ी के छट पर लगे, लाइट को जलाने की कोशिश की, मगर हैरानी वाली बात, लाइट जल ही नहीं रही थी मैं डर गया, लेकिन निल नहीं, उसने पीछे बैठे उस आदमी को धमकाते हुए कहा कौन तुम, उत्रो गाड़ी से, उत्रो अभी मगर वो आदमी कुछ बोल ही नहीं रहा था, तभी मैंने कहा निल गाड़ी रोक, लेकिन जब निल ने गाड़ी रोकने के लिए ब्रेक पर पैर रखा तब भी गाड़ी नहीं रुकी, निल का चहरा एकदम से पीला पड़ गया गाड़ी ब्रेक फेल हो चुकी थी, निल ने गाड़ी का इंजन बंद कर दिया अच्छी बात तो ये थी, कि सडक एकदम खाली थी, इसलिए गाड़ी भी कुछ दूर जाकर ही रुक गई तबी निल बोला, संबू, डेसबोट खोल, उसमें टॉर्च होगा, इधर देना मैंने डेसबोट खोला, और टॉर्च निकाल कर निल को दे दिया मगर एक और अजीब बात, कि वो टॉर्च भी ओन नहीं हो रही थी खिसिया कर मैंने निल के हाथ से वो टॉर्च लिया और टॉर्च से ही पीछे बैठी उस आदमी को मारने की कोशिश करने लगा मगर टॉर्च की मार से जहां उस आदमी को चीखना चाहिए था वहीं वो आदमी बेशर्मों की तरह हीं करके हसे जा रहा था क्योंकि टॉर्च उस आदमी के शरीर को आरपार करके गाड़ी के सीट पर लग रहा था तबी निल बोला ऐसे कुछ नहीं होगा अंधेरा है गाड़ी के बार निकल कर पीछे का दर्वाजा खोलते हैं ये बोलती ही निल अपनी सैट का दर्वाजा खोल कर बाहर निकला तो इधर से मैं भी नीचे उतरा फिर हम दोनों मिलकर गाड़ी के पीछे वाली सीट का दर्वाजा खीचने लगें मगर पता नहीं क्यों दर्वाजा खोल ही नहीं रहा था जैसे किसी ने अपने दोनों हातों से दोनों दर्वाजों को पकड़ कर रखा हो अंत में ठक हार कर हमने भी अपनी कोशिश बंद कर दी और पता नहीं वो कौन सी मनूज खड़ी थी जो उस समय उस रास्ते पर से एक भी गाड़ी नहीं गुजर रही थी तभी नेल उस तरफ से चलते हुए मेरे पास आया और बोला अब क्या करना है इस पर मैं बोला पता नहीं अब क्या होगा गाड़ी का ब्रेक भी फेल हो गया है अभी मैंने ये बोला ही था कि तभी गाड़ी के अंदर से एक आवाज आई गाड़ी ब्रेक फिल होई नहीं एक बार देखे नहीं ना इसका मतलब था गाड़ी ब्रेक फिल नहीं है हालनकि मुझे और नील को इस पर यकीन तो नहीं था मगर मन की शान्ती के लिए एक बार मैं और नील फिर से गाड़ी में बैठे और जब नील ने गाड़ी को थोड़ा आगे बढ़ा कर ब्रेक मारा तो सही में गाड़ी के ब्रेक काम कर रहे थें मेरा भी डर अब धीरे धीरे कम हो रहा था मगर उस आदमी से बात करने की हिम्मत ना तो मुझ में थी और ना ही नील में इसलिए हम बस चुप चाप आगे बढ़े जा रहे थें रात के उस काले अंधेरे में सरपड दोड़ती हमारी कार की हेड लाइट ही रोशनी का एक मातर जरिया थी अभी हम कुछ आगे बढ़े ही थें कि तभी रास्ते के किनारे कोई आदमी खड़ा दिखा जो की हाथ दिखा कर लिफ्ट मांगने का इशारा कर रहा था बारिश में भीग रहे उस आदमी के चहरे से ये साफ जलक रहा था कि वो किसी मुसीबत में है और अगर वो हमारे साथ रहेगा तो हमारी हिम्मत बढ़ेगी शैद यही सोचकर नील ने गाड़ी को उस आदमी के पास रोका और खिड़की का काँच दीरे से नीचे गिराया तब कार के बाहर खड़ा वो आदमी बोला दादा एई पासे ही अमार ग्राम है नीम तुल्ला आप हमको वहाँ तक छोड़ देगा इस पर नील बोला मैं तो आपको छोड़ दूँगा पर पीछे जो भाई साब बैठे हैं वो दर्वाजा खोलेंगे इस पर बाहर खड़ा वो आदमी कुछ बड़बडाते हुए पीछे वाली सेट के दर्वाजे पर गया उसके बाद जो हुआ वो मेरे और नील के होश उड़ा गया पीछे वाली सेट का दर्वाजा अपने आप ही खुल गया और बाहर खड़ा वो शक्स कार में बैठ गया तभी उस आदमी ने कार में पहले से बैठे उस अद्रिश आदमी से कहा बोला तू तू कहा जा रहा है इस पर उस अद्रिश आदमी ने कहा हम बहुत आगे ही बैठ गया था बाबु साहब का गाड़ी में उन दोनों की बातों से ये साफ जाहिर था कि वो आदमी उस भोला नाम के अद्रिश आदमी को देख पा रहा था मैं और निल अभी भी एक दूसरे का चहरा ही ताक रहे थे क्योंकि अभी तक हमें कुछ भी समझ नहीं आया था इसी बीच मैंने जब तिर्शी नजर से पीछे देखा तो मेरे पैरो तले जमीन खिसक गई क्योंकि थोड़ी दिर पहले जो आदमी कार में बैठा था वो भी भोला की तरही अंधेरे में धुंदला सा दिखने लगा मुझे डर तो लगा मगर मैंने अपना डर नील के सामने जाहिर नहीं किया क्योंकि नील गाड़ी चला रहा था और मैं ये नहीं चाहता था कि घबरहट में कुछ उल्टा सीधा हो जाए तभी मैंने बिना पीछे देखे ही लिफ्ट वाले आदमी से पूछा आप इनको देख पा रहे हैं? मतलब आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं इस पर उस लिफ्ट वाले आदमी ने कहा अरे पैचानेगा नहीं? ये मेरा बाच्चा का दोस्त है हम दोनों एक साथ में खेला, कुदा, मरा, जानेगा नहीं? और ये बोलकर वो दोनों जोर-जोर से हसने लगें और मैं रोने-रोने पर आ गया नेल भी अब बहुत डर चुका था जो कि उसके कापते हाथ और सोके हुए चेहरे से साफ पता चल रहा था मेरी आँखों में थोड़ा-थोड़ा पानी आने लगा था मगर तभी पीछे बैठे उन दोनों भोतों ने कहा इसका मतलब था गाड़ी रोको उसके कहने पर निल ने गाड़ी रोका तभी पिछली वाली सीट का दोनों साइड से दर्वाजा खुला जिसके बाद का नजारा वाकई में रोंग्टे खड़े कर देने वाला था दो कंकाल हमारी गाड़ी से उतर कर रास्ते के किनारे जंगलों में चले गए मेरा और निल हम दोनों का ही बुरा हाल था जैसे तैसे निल ने गाड़ी बढ़ाया और हम आगे बढ़ने लगें कुछ दूर आगे जाते ही मुझे एक छोटा सा लॉज दिखा तो हमने गाड़ी को फटा फट से उस लॉज की ओर मोड लिया और गाड़ी से उतर कर सीधे लॉज के अंदर भागें जहां रिसेप्सन पर पूरी बात बताने से पता चला कि भोला और भैरव वो दोनों सही में लंगोटिया यार थें और वो दोनों इसी हाईवे पर रात में कुजरने वाली गाड़ीयों को रुकवा कर या कैसे भी उन्हें अपने जाल में फसा कर लूट लिया करते थें मगर इस बात से वाकिफ एक ट्रक वाला जब रात में इस रास्ते से गुजर रहा था तभी भोला और भैरव ने मिलकर ट्रक रुकवाने की कोशिश की लेकिन उश ट्रक वाले को इन छटे हुए बदमाशों के बारे में सब मालूम था इसलिए उसने ट्रक ना रोक कर उन दोनों के ऊपर चड़ा दी जिससे भोला और भैरव वहीं मारे गए और तभी से उन दोनों की आत्माएं इसी रास्ते पर भटकती फिरती है और कभी कदार यहां से गुजरने वाले मुशाफिरों को परिशान करती है ये सब सुनकर अब इतनी हिम्मत नहीं बची थी कि हम रात में आगे जा सकें इसलिए हमने उस लौज में ही रात कटाया और सुबह होते ही निकल गए तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आपके पास भी ऐसी ही कोई कहानिया है तो हमारे साथ जरूर शेयर करें तो मैं आरियन जल्दी मिलूंगा आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ दूर एपसे जल्दी मिलूंगा